नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel job luck पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे PTET counselling 2020 के बारे में। जी हां दोस्तों, बीएड 2 वर्षीय पाठ्यक्रम के लिए PTET की काउंसलिंग प्रक्रिया ऑनगोइंग है और अभी जो यहां पर स्टेप चल रहा है वो है आपकी सेकंड अपवर्ड मूवमेंट के रिजल्ट का। और उसी के साथ PTET ने एक नई वेटिंग लिस्ट जारी कर दी है, जिसे कि आप सेकंड वेटिंग लिस्ट कह सकते हैं या फिर PTET की ओर से थर्ड लिस्ट कह सकते हैं। ऐसे में फ्रेंड्स आपके द्वारा कई सारे सवाल इंस्टा पर पूछे गए हैं, उन सभी सवालों के जवाब मैंने इंस्टा पर इंस्टेंट आप लोग दिए हैं, लेकिन यूट्यूब पर आपको पता है कि इतने सारे कमेंट्स का एक साथ रिप्लाई करना संभव नहीं होता है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी सवालों को डिस्कस करेंगे। आपके प्रत्येक सवाल का जवाब आज की इस वीडियो में आपको दिया जाएगा। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, मैं आपको गारंटी देता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में एक भी सवाल नहीं रहेगा। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट की थी, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास में स्थित बेल आइकन को जरूर से प्रेस करें। और भाई वीडियो को लाइक करने में कंजूसी ना करें। चैनल Job luck में Job luck video की संख्या में कोई भी प्रकार की कंजूसी नहीं कर रहा है। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। और साथ ही साथ PTET, बीएड या फिर रीट, इसको लेकर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे इंस्टा आईडी Job luck official पर फॉलो कर सकते हैं, वहां पर मैसेज कर सकते हैं, आपको आपके मैसेज का इंस्टेंट रिप्लाई वहां पर दिया जाएगा। चलिए फ्रेंड्स फाइनली शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो भाई सबसे पहले तो बात कर लेते हैं टुडे latest update की कि भाई किस प्रकार से आपको अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट, साथ ही साथ सेकंड वेटिंग लिस्ट में आपको कॉलेज आवंटित हुआ है या नहीं, इसको किस प्रकार से चेक करना है। तो दोस्त सिंपल सा प्रोसेस है, आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है, then PTET की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉगिन करना है। जैसे ही आप यहां पर PTET की ऑफिशियल वेबसाइट को सर्च कर इस पर क्लिक करते हैं, आपके सामने PTET की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाती है। अब फ्रेंड्स 2 ईयर के सेक्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहां पर क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। उसके बाद फ्रेंड्स 4 PTET students में आपको यहाँ पर लिंक देखने को मिल जाता है, print allotment letter, upward movement and waiting list. ये वेटिंग लिस्ट आपकी सेकंड वेटिंग लिस्ट है और साथ ही अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट भी आपको यहीं पर दिया गया है। सिंपली आपको इस लिंक पर क्लिक करना है, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना रोल नंबर, उसके बाद काउंसलिंग आईडी, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ को फिल करते हुए पेमेंट ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। पेमेंट आप किसी भी तरह से कर सकते हैं। उसके बाद लॉगिन के बटन पर क्लिक कर देना है। ध्यान रखें आपकी काउंसलिंग आईडी आपके PTET के रिजल्ट में आपके मार्क्स के ऊपर आपको देखने को मिलेगी। सारी डिटेल्स को फिलअप करने के बाद जैसे ही आप लॉगिन के बटन पर क्लिक करोगे, आपके सामने या तो ये लिखा आएगा कि आपके द्वारा भरे गए विकल्प में से आपको कोई भी महाविद्यालय आवंटित नहीं हुआ है, या फिर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पर भी आपके 3 तरह की कंडीशन होती है। पहली कंडीशन ये है कि आपको पहले से महाविद्यालय मिल रखा था, आपने अपवर्ड के लिए अप्लाई कर रखा था। तो ऐसे में अगर ऐसा होता है कि आपको यहाँ पर अपवर्ड के लिए अप्लाई कर रखा था और उसी कॉलेज का नाम शो करता है, तो इसका मतलब आपका अपवर्ड के द्वारा कॉलेज चेंज नहीं हुआ है।
दूसरी कंडीशन ये है कि आपके द्वारा अपवर्ड अप्लाई किया गया था और आपको यहाँ पर नए कॉलेज का नाम शो हो रहा है, इसका मतलब है कि आपका अपवर्ड सक्सेस रहा और आपका कॉलेज चेंज हो चुका है। तीसरी कंडीशन ये है कि आज तक की डेट में आपको कभी भी कॉलेज नहीं मिला था, लेकिन आज पहली बार आपको यहाँ पर कॉलेज का नाम शो हो रहा है, तो इसका मतलब आपको सेकंड वेटिंग लिस्ट में कॉलेज अलॉट हो चुका है। आपको बहुत बहुत बधाई हो। तो फ्रेंड्स आगे बात करते हैं, अगर आपको आज पहली बार सेकंड वेटिंग लिस्ट में नया नया कॉलेज आवंटित हुआ है तो इस दौरान आपको कुछ नहीं करना है, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध Link पर क्लिक करना है। आपके सामने एक नया वीडियो आ जाएगा, इस वीडियो को आप अच्छे से देख लेना। इस वीडियो के अंतर्गत आपको स्टेप बाय स्टेप संपूर्ण जानकारी Job Luck ने उपलब्ध करवाई है। आप अपनी काउंसलिंग प्रक्रिया को बड़े अच्छे से कर पाएंगे, कोई भी दिक्कत आपको यहाँ पर नहीं आएगी। या फिर आप चाहें तो चैनल पर विजिट कर आप यहां पर वीडियोस में जाएं और उसके बाद करीब 2 सप्ताह पहले इस वीडियो को अपलोड कर रखा है, तो आप वहां पर भी जाकर देख सकते हैं। तो ये तो हो गई बात उन सभी कैंडिडेट्स की जिन्हें आज की डेट में नया नया कॉलेज आवंटित हुआ है। उसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं ऐसे स्टूडेंट्स की जिन्होंने सेकंड अपवर्ड मूवमेंट करवाया था लेकिन कॉलेज नहीं बदला, तो ऐसे में उन्हें क्या करना है। तो फ्रेंड्स कुछ भी नहीं करना है, मस्त मजे करो, सो ऐस करो, कुछ भी करो, मन में जो भी करे वो करो, लेकिन आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। न तो आपको कॉलेज में कॉल करना है, न डॉक्यूमेंट अपलोड करने, न फीस जमा करवानी है, कुछ भी नहीं करना है। लेकिन एक बात का ध्यान ज़रूर दें कि दोस्त अगर सेकंड अपवर्ड मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था और कॉलेज चेंज नहीं हुआ है तो ऐसे में डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर एक और अपवर्ड मूवमेंट का सिस्टम आपके सामने यहाँ पर आएगा, तो आप चाहें तो आप उसमें हिस्सा ले सकते हैं। आपके मन में ये बिल्कुल नहीं आना चाहिए कि सर कॉलेज परिवर्तन अभी नहीं हुआ तो फिर बाद में भी कैसे होगा। तो फ्रेंड्स ऐसी कोई बात नहीं है। मेरी एक सिस्टर के फर्स्ट काउंसलिंग के बाद जो अपवर्ड हुआ था उसमें कॉलेज चेंज नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पे सेकेंड टाइम मैंने जब अपवर्ड मूवमेंट के लिए अप्लाई किया तो उसका कॉलेज चेंज हो गया, और चेंज क्या हुआ, वो बहुत यहाँ पर होम डिस्ट्रिक्ट के नज़दीक आ चुकी है। तो बिल्कुल इसका बेनिफिट हो सकता है, जब भी यहाँ पर अप्लाई अपवर्ड मूवमेंट का ऑप्शन आए आप उसको ट्राई ज़रूर करें। बाकी भाई कुछ भी नहीं करना है, मस्त मजे करो। उसके बाद बात आती है ऐसे कैंडिडेट्स की जिन्हें सेकंड अपवर्ड मूवमेंट में अभी आपका यहाँ पे कॉलेज चेंज हो चुका है, यानी जैसे ही आप प्रिंट अलॉटमेंट लेटर पर क्लिक करके डिटेल्स को फिलअप करके आगे बढ़ते हैं, आपके कॉलेज की जगह एक नए कॉलेज का नाम आपको दिखाया जाता है। तो बस आपको इतना सा काम करना है कि आपको उस नए कॉलेज में जो भी नंबर दे रखे हैं उस नंबर पर कॉल करना है और उन्हें कहना है कि सर मेरा कॉलेज आपका कॉलेज से परिवर्तित हुआ है और आपके यहाँ मैं ऑनलाइन रिपोर्टिंग कर रहा हूँ, मेरा कृपया करके एडमिशन कंफर्म करें। और उनसे समय भी पूछ लेना कि सर कब तक आप यहाँ पर एडमिशन कंफर्म कर देंगे। तो जो भी वे समय देते हैं उस समय के भीतर आपको यहाँ पर चेक एडमिशन स्टेटस पर आना है और यहाँ पे चेक करना है कि भाई एडमिशन हो चुका है या नहीं, क्योंकि यहाँ पे जब आपको नए कॉलेज की प्रोविजनल एडमिशन स्लिप शो होगी इसका मतलब आपका नए कॉलेज में एडमिशन हो चुका है। ध्यान रखिए कि इसकी जो रिपोर्टिंग की डेट है वो आपके 25 से 28 तारीख की है और साथ ही जिनको आज नया नया कॉलेज अलॉट हुआ है उनके लिए डेट्स फीस जमा करवाने की और डॉक्यूमेंट अपलोड करने की 25 से 27 तारीख ही है। तो जैसे ही फ्रेंड्स आप यहाँ पर कॉलेज में कॉल कर देते हैं और उसके बाद चेक एडमिशन स्टेटस में आपका प्रोविजनल एडमिशन स्लिप शो हो जाता है। तो आज शाम की डेट में या कल शाम तक की डेट में जो अपवर्ड मूवमेंट आए उसको आप अगर ट्राई करना चाहते हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं। मतलब कि भाई कॉलेज बदल गया लेकिन अब भी सेटिस्फाई नहीं है तो फिर से एक बार अपवर्ड मूवमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये तो सारी रामायण थी उन सभी स्टूडेंट्स की जिन्हें आज तक की डेट में कॉलेज किसी न किसी तरह से मिल चुका है। लेकिन फ्रेंड्स बात करते हैं ऐसे स्टूडेंट्स की, यानी मेरे चिंतित भाई तथा बहनों की, जिनको अभी तक आज भी बार कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है या फिर कॉलेज मिला तो था पर एडमिशन नहीं ले पाए, तो उनके लिए भी बहुत बड़ी खुशखबरी है, उनको दिक्कत लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स जो कुछ भी बता रहा हूँ जरा ध्यान से सुनिएगा, पूरा और पूरा एकदम सही तथा सटीक जानकारी दे रहा हूँ। जैसा कि फ्रेंड्स आपने यहाँ पर देखा कि आज सेकंड वेटिंग लिस्ट का रिजल्ट आ चुका है और उसी के साथ अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट भी आ चुका है। तो इनके जो एडमिशन का प्रोसेस है वो करीब 28/12/2020 तक चलेगा, यानी 28/12/2020 तक आपके लिए कोई भी अपडेट नहीं आएगी, केवल और केवल इन्हीं स्टूडेंट्स के लिए अपडेट आएगी जिनको अभी तक कॉलेज मिल चुका है। और उसी के साथ एक दिन का यहाँ पे हमेशा का हमेशा ये शेड्यूल रहता है कि भाई इसकी डेट को बढ़ाया जाता है, 99% बढ़ाया जा सकता है, लेकिन बढ़ाया जाएगा ऐसा बिल्कुल ना सोचें। तो करीब 29/12/2020 तक आपके लिए हो सकता है कि कोई अपडेट नहीं आए। लेकिन एक बात मैं यहाँ पर आपको कंफर्म कर दूं कि मैंने आज तक की डेट में आपको जो भी बताया है वो प्रतिशत सही बताया है, यानी बिल्कुल सही हुआ है। और उसी के साथ फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि 30/12/2020 की बात में आपके यहाँ पर, अरे यार ये तो साल खत्म हो रहा है, <laughs> 31/12/2020 के बाद में यानी नए साल को आपके लिए एक नई खुशखबरी आएगी कि यहाँ पर आपको एक लास्ट चांस दिया जाएगा। अभी फ्रेंड्स कोई भी वेटिंग लिस्ट नहीं आएगी, अभी सीधा डायरेक्टली यहाँ पे एक लास्ट चांस का ऑप्शन आएगा। और लास्ट चांस का ऑप्शन आपको पहले से मैं समझा रखा हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि जिस तरह से 4 वर्षीय पाठ्यक्रम में एक लास्ट चांस का ऑप्शन आया था, उसी प्रकार से आपके लिए भी यहाँ पर 2 ईयर के पाठ्यक्रम में एक लास्ट चांस का ऑप्शन आएगा। जिस चांस के ऑप्शन के दौरान आप जैसे ही यहाँ पे 2 ईयर के सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने वैसा इंटरफेस आएगा जैसा आपके सामने सबसे पहले इंटरफेस आया था, यानी जब आपकी काउंसलिंग का प्रोसेस स्टार्ट हुआ था, जब आपने यहाँ पर कॉलेज चॉइस को फिल किया था, तो वैसा इंटरफेस यहाँ पर आएगा। तो उस समय आप यहाँ पर अपनी कॉलेज चॉइस को एडिट भी कर सकते हैं और साथ ही साथ आप जो मन चाहे ऑल राजस्थान फलाना ढिकड़ा जो मन चाहे वो सब कुछ कर सकते हैं, एक नए सिरे से इस काउंसलिंग प्रक्रिया का आखिरी हिस्सा बन सकते हैं। अब फ्रेंड्स उसके बाद भी अगर आपको कॉलेज नहीं मिलता है तो आपको हेडेक नहीं लेनी है, मिले तो बेस्ट नहीं तो नेक्स्ट का फॉर्मूला अपनाएं। 4 महीने बाद फिर से PTET का एग्जाम होगा, सिंपली उस एग्जाम को दें, 4 महीने तक रीट की तैयारी करें। अगर आपको टीचर बनना ही है तो भाई उसके बाद भी तो बना जा सकता है। अभी जिन्होंने एडमिशन लिया वो क्या यहाँ पे रीट में बैठेंगे? नहीं, ये अभी रीट की भर्ती में बैठेंगे नहीं, ये भी तो अगली रीट की भर्ती में बैठेंगे और उस भर्ती में तो आप भी बैठेंगे। तो भाई अच्छी सी तैयारी कीजिए रीट की, कोई दिक्कत मत लीजिए। बाकी फ्रेंड्स हो सकता है कि आपका लक हो तो भाई इस लास्ट चांस में आपको कॉलेज मिल जाए। इस लास्ट चांस के दौरान आपको सभी तरह की सुविधाएं दी जाएगी, जैसे कि एक नए स्टूडेंट को जो पहली बार काउंसलिंग करवाता है उसको दी जाती है।
और इसी लास्ट चांस में उन सभी स्टूडेंट्स की समस्याओं का भी समाधान होगा जिनको पहले से कॉलेज अलॉट हुआ था लेकिन जो कोई कारणवश एडमिशन नहीं ले पाए, तो उन्हें यहाँ पर एक लास्ट चांस दिया जाएगा एडमिशन लेने का। तो अभी मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि भाई अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम से आप एडमिशन नहीं ले पाए तो प्लीज़ पैसे का जुगाड़ कर दीजिएगा, एडमिशन 100% हो जाएगा। उसी के साथ अगर कास्ट सर्टिफिकेट की वजह से नहीं कर पाए तो आप प्लीज़ उसका जुगाड़ कर दीजिए, एडमिशन 100% हो जाए। आपकी जो भी समस्या रही जिस वजह से आप यहाँ पर एडमिशन नहीं ले पाए तो प्लीज़ उस प्रॉब्लम को अभी से सॉल्व कर दीजिए, क्योंकि आपके लिए यहाँ पर नए साल में एक नया मौका, एक अंतिम मौका आ रहा है। उसके बाद कई सारे भाई बहन ये भी सोचेंगे कि सर क्या फेकम फेक कर रहे हो, तो भाई आज तक के इतिहास में तो Job Luck पर मैंने कभी फेकम फेक नहीं की। हाँ, एक बार अभी गलती से ज़रूर बोल दिया था 4 साल वालों को कि भाई आपने लॉक कर दिया है तो आप एडिट नहीं कर सकते, वो भी गलती से, और उस गलती को भी अगले 2 घंटे में मैंने सुधार दिया था। तो बिल्कुल भी यहाँ पे कोई फेक फेक नहीं कर रहा हूँ। आज शाम तक इन सभी के लिए अपवर्ड मूवमेंट का एक नया ऑप्शन आ जाएगा। आप चाहें तो कोई भी जिनको आज तक के इतिहास में कभी भी कॉलेज मिला है इस सेशन में, वे सभी के सभी स्टूडेंट उस अपवर्ड को ट्राई कर सकते हैं। दूसरी बात, अभी तक जिनको कॉलेज नहीं मिला या फिर मिला तो था पर एडमिशन नहीं लिया, ये केवल और केवल एक लास्ट चांस का वेट करें। 100% यहाँ पे कंफर्म हो कि एक लास्ट चांस आएगा जिसके अंतर्गत आप यहाँ पर कॉलेज एडिट कर सकेंगे और एक नई काउंसलिंग प्रक्रिया में किस प्रकार से भाग लेते हैं उसी प्रकार से आप भी यहाँ पर इसका हिस्सा बन सकेंगे। उसके बाद भी अगर कॉलेज नहीं मिलता है तो धूड़ ऐसे कॉलेज के नीचे पीछे उसको जाने दो, उसको मरने दो। सीधी और सिंपल सी बात है, मिले तो बेस्ट, नहीं तो नेक्स्ट वाला फॉर्मूला अपनाओ और अगले PTET में ऐसा प्रदर्शन करना कि सबसे पहली चॉइस की कॉलेज आप ही को मिले, किसी और को नहीं मिले। बाकी दोस्त बात करते हैं आज सेकंड वेटिंग लिस्ट की कट ऑफ के बारे में। तो कट ऑफ जैसा तो कुछ होता ही नहीं है, मैंने आपको पहले से बता रखा है कि कॉलेज चॉइस पर भी डिपेंड करता है, साथ ही साथ आपकी कैटेगरी पर भी डिपेंड करता है, साथ ही साथ आपके मार्क्स पर भी डिपेंड करता है। फिर भी मैं यहाँ पर एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा उन सभी कैंडिडेट्स के कि भाई जिनको भी आज की डेट में यहाँ पर कॉलेज अलॉट हुआ है, प्लीज़ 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 अगर Job Luck की बात मानते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखो कि भाई किस कैटेगरी में क्या जेंडर को किस सब्जेक्ट को कॉलेज आवंटित हुआ है, जिससे कि यहाँ पर जिनको कॉलेज आवंटित नहीं हुआ है उनको तसल्ली हो सके कि भाई अगला चांस है या नहीं। तो I hope कि फ्रेंड्स आपके सभी के सभी सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। आप यहाँ पर एक लास्ट चांस का वेट कीजिए, मैं 100% श्योर हूँ कि ये लास्ट चांस आएगा, क्योंकि आप स्टूडेंट हो और आपके साथ कुछ भी गलत नहीं हो सकता है। सीधी और सिंपल सी बात है कि भाई लक बाय चांस आपको यहाँ पे कॉलेज अलॉट नहीं होता है तो फिर वो आपका यहाँ पर लक है, बैड लक है, उसको कुछ भी कह सकते हैं, आपने मेहनत नहीं की होगी। अब जहाँ भी पत्थर डालने, जहाँ भी उसका रेता निकलना है वो आप फेंक सकते हो, लेकिन अगर यहाँ पर आपको पहले से कॉलेज मिला था और आपने एडमिशन नहीं लिया तो आपको एक अंतिम चांस दिया जाएगा। और उसी के साथ, इसी चांस के साथ कई सारे ऐसे विद्यार्थियों को भी यहाँ पे कॉलेज अलॉट होगा जिन्हें पहले से कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, क्योंकि अभी भी यहाँ पे जो सेकंड वेटिंग लिस्ट आई है वो करीब आपके 10,000 सीटों पर है। और मैं यहाँ पर ऐसा आपसे दावा कर सकता हूँ कि दोस्त 10,000 सीटों पर तो यहाँ पे अलॉटमेंट हुआ है, लेकिन सभी के सभी यहाँ पर इस काउंसलिंग में भी एडमिशन कंफर्म नहीं कर पाएंगे और इसीलिए यहाँ पर सीटें रिक्त रहेगी और उन्हीं पर आपको एडमिशन दिया जाएगा। लेकिन जिनको पहले से कॉलेज मिल रखा है उनकी कॉलेज की सीटें तो अभी भी खाली है ऐसा लग रहा है, तो 99% आपको वही कॉलेज की सीट मिलेगी, अन्यथा आपको दूसरी भी मिलेगी, जो भी होगा देखा जाएगा, लेकिन लास्ट चांस 100% आएगा। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। इस वीडियो को दबा के लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल को जितना बन सके भाई सपोर्ट कीजिएगा। Thanks for watching, जय हिंद जय भारत, धन्यवाद, लव you all.